तो एक गैलोनमेटर गेस फुल स्केल डिफ्लेक्शन में 0.006 एंपियर करेंट वाइ कनेक्टिंग टू ए 49900 रेस्टेंज इट कैन बी कनवर्टेड इंटो एवोल्ट मीटर ऑफ रेंज 30 वोल्ट पहले वोल्ट मीटर की रेंज का फार्मूला लगा दीजिए फार्मूला क्या दगाईए आपको पतां आप ध्यान क्या वोइक करना मेंटर होता है और वोल्ट मीटर के लिए क्या एक रेसिस्टेंस ऐसे लग जाता है ground थीगIT न तो वह आप इक्वल्टू कितना है 30 वोल्ट है ठीक है तो आई जी कितना है आपका 0.006 है यहां से आप रख दीजिए इसको 0.006 और यह आपका आर की वैल्यू 4990 है प्लस आर जी इक्वल्टू 30 यहां तक कोई दिक्कत नहीं है एक चीजी को भी सबको क्लियर है बात एकदम तो यहां से बस आरड़ी निकाल लो ठीक है न तो आटवी यहां से कितना आ जाता है टैनों आजाता है आपका आप कहरा है कि इसको इतने हो कितने हों रिजिटेंस से कनेट करेंगी यह डेट एम्पियर करेंज का मीटर में कनवर्ट हो जाए ठीक है न अब हाँ इन की वैल्यू 5 आई की के साथ रिजिस्टेंस है इस तरह का यह आपका आई है और यह आपका आईजी है यह आपका आई माइनस आईजी है ठीक है तो आईजी इन्टू आईजी इकवल टू यह आपका आरेस है आई माइनस आईजी इन्टू आरेस आईजी इन्टू आईजी इन्टू आईजी इन से आई जी इंटू आड़ जी अपॉन आई माइनस आई जी अग ये वैलियू उठा के रख दो सारी चीज़े हैं आपके पास इसमें ठीक है यह आजाएगा टैन इंटू आड़ जी किता था सिक्स इंटू टैन डिस टू नहीं कितना था आड़ जी तैन ही था आपका 10 था और आई जी थी 6 इंटू 10 डिस टू पावर माइनस 3 अपॉन 1.5 एंपियर चाहिए आपको रेंज और आपका आई जी कितना है आई जी फिर से 6 इंटू 10 डिस टू पावर माइनस 3 है तो यह कितना आजाएगा 4 इंटू 10 डिस टू पावर माइनस 2 तो 2N बाइ 2 49 इक्वल टू 4 इंटू 10 डिस टू पावर माइनस 2 तो यह N आजाएगा आपका कितना आएगा 428 इंटू 10 डिस टू पावर माइनस तो यह कितना आगिया 5 आजाएगा पर एक्वेट कर देंगे उतलब हाँ तो एक्जेक्ट लिए कैसा है या फिर यह भी तो ऐसे ही आना ची एक्जेक्ट लिए सब मैंतर से सीम नहीं आना थी अलग कैसा अगया है इसमें अप्रॉक्सिमेशन कुछ लिए है अच्छा यहां पर अच्छा है चलो ठीक है वो देख लेना आप 4.98 यह फाइफ आंसर था इसका तो इसने नियर एस अभी आपको जैसे अप्रॉक्सिमेशन भी लगाने पड़ सकते हैं इसमें कभी अप्रॉक्सिमेशन भी लगाने रखा है अच्छी लिख लो 100 है ठीक है और आई जी कितना है 50 माइक्रो एंपिर है आई जी 50 माइक्रो एंपिर है वाट रिजिस्टेंट शुट बी एड़ेट तो यूसेड़ एज वोल्ट मीटर ओफ रेंज 50 वोल्ट एन अमीटर ओफ रेंज 10 मिली एंपिर पहले आपको 50 वोल्ट का बताईए तो कितना रिजिस्टेंट शाहिए बहुत जगे आपके नेगलेक्ट हो जाते हैं इसमें इसमें और आउगा शैट कहीं न कहीं ठीक है न तो यह अप्रोक्सिमेट भी आप यूस कर सकते हैं कि आपकी एको 50 माइक्रो एंपिर बहुत स्मॉल है ठीक है देखिए आपके अंसर सारे के इसके इस तरह से कि जी अंड्रेड हो में तो आपने क्या करा इसमें इंटू आर प्लस आरेस करा यह अंड्रेड प्लस आरेस 15 इंटू 10 इस पावर माइनस 6 इक्वल टू 500 तो आरेस कितना आएगा यहां से अंड्रेड कितना आ गया यह अंड्रेड प्लस इसमें भी उज़ा एंड्रेड प्लस आरेस इक्वल टू 10 इस टूपावर 6 अब किस पर टिक करेंगे आप अपने इस टूपावर 6 डारेक्ट हो जाएंगे औरे विनम्र आपने एक्जेक नि फिर वही करोगे 50 इंटो 10-6-100 इकवल 10 मीली अंपर माइनस आईजी 10-50 इंटो 10 इस टूपावर-6 ठीक है in to RS रेस की यहां से आप करोगे तो इसमें भी एप्रॉक्सिमेर्ट आप कर सकते हो जैसे 10-1-3 था यह 10-6 था ठीक है तो आप इसको नेगलेक्ट कर सकते हो इसके कम परिजन यह अंड्रेड आएगा है यह फिर बाइनस एक्स एक टीकर न जो भी चलो यह आपका 0.45 आज जाएगा एक अप्रॉक्सिमेशन कर सकते हैं इस पर इह बताना चाहिए न जैसे 10 में से 0.05 तो आपने 10 ही छोड़ दे आए इस तरीके से कर सकते हैं आए गया है तेन होग ठीके को दिक्कत तो नहीं वेटा यहां तक बताई किसी को को कि